नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आम आदमी पार्टी के तरफ से आ रही है। आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद Sanjay Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है और एक बड़ा आरोप बीजेपी पर लगाया है। उनका कहना है कि बीजेपी ने शराब घोटाला किया है, बल्कि आम आदमी पार्टी के किसी नेता की इसमें कोई भूमिका नहीं है। और दूसरी बात उन्होंने ये कही है कि एक साजिश के तहत केजरीवाल को गिरफ्तार कराया गया। इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए मेरे साथ न्यूज़ रूम से जुड़े हुए हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. Sanjay Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दिया।
देखिए, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इनको महंगा पड़ेगा। आम आदमी पार्टी को फिर से ये जो अपना पीछे का पोस्टर वो बदलना पड़ेगा। केजरीवाल के साथ फिर से Sanjay Singh की गिरफ्तारी हो सकती है। क्यों होगी फिर से गिरफ्तारी, मैं इस पे आऊंगा। लेकिन ये क्या कर रहे हैं, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है। आपको एक एग्जाम्पल मैं देता हूं। कभी-कभी ऐसे ऐसे मोहल्ले में कुछ बेशरम निर्लज किस्म के लोग होते हैं, वो रोज घर के बाहर आ जाएंगे, वो गाली गलौज करेंगे और चले जाएंगे। What they do, they provoke you. आप उसके प्रोवोकेशन में आ जाएंगे तो उसी नीचता में आपको आना पड़ेगा, फिर गाली गलौज करना पड़ेगा उसी तरीके से। ये, ये सारे लोग आम आदमी पार्टी के अंदर ये झूठ बोलने में इतना उस्ताद, और लोगों को इन लोगों ने सोच लिया है कि देश की जनता जो है वो मूर्ख है और मीडिया जो है वो दलाल है। हम कुछ भी अनर्गल प्रलाप करेंगे उसको वो उस तरीके से दिखाएंगे। अब इस व्यक्ति को ब्रह्म ज्ञान हो गया, छह महीने जेल से रह करके आया है और इसने एक पूरी थ्योरी दे दी। तो भाई ये थ्योरी तुम कोर्ट में क्यों नहीं देते हो? कोर्ट में जाते हो, बोलते हो ये, ये आदमी अभी कुछ दिन पहले कोर्ट में ये कहता हुआ लीवर का इलाज कर रहा था, तस्वीरें मैंने देखी, ये हॉस्पिटल जा रहा था तो व्हील चेयर पे, और तुरंत जमानत मिल गई तो वो कार के डिक्की के ऊपर चढ़ गया था। तो ये सब के सब बंडलबाज किस्म के लोग हैं। अब क्या आरोप लगाया इसने? इसने कहा कि ये जो घोटाला ये बीजेपी ने करवाया है। अच्छा, बीजेपी ने घोटाला करवाया है तो बीजेपी के कहने पे Arvind Kejriwal ने नई शराब नीति बुलाई, बीजेपी के कहने पे वो पांच परसेंट से बारह परसेंट कर दिया गया, बीजेपी के कहने के आधार पे ही आपने जो एल वन लाइसेंसीज हैं उनका कमीशन जो है आपने बढ़ा दिया। ये बीजेपी के कहने पे ही क्या आप एक बोतल के साथ दूसरा फ्री करवा रहे थे? क्या बीजेपी के कहने पे ही आपने ये जो रिटेल शॉप के जो विक्रेता थे जिनको हर बोतल पे पहले तीस रुपए फायदे होते थे, आपने बीजेपी के कहने के ऊपर इन शराब माफियाओं को पर बोतल तीन सौ तिरपन रुपए फायदा कर पहुंचा दिए?
भाई ये सब काम आपने किया, आप कह रहे हो कि ये घोटाला बीजेपी ने किया, तो ये तो केजरीवाल बीजेपी का दलाल है। ये केजरीवाल तो बीजेपी का दलाल है जो बीजेपी के कहने पे ये सारी चीजें वो कर रहा था। इसका मतलब तो यही है, लेकिन उसको वो खा जा रहा है गुप्त, बोलता नहीं है।
हम्म। हम्म।
क्या दलील दिया इसने? इसने दलील दिया कि देखिए वो तो साफ-साफ दिख रहा है पचपन करोड़ रुपए जो है वो बीजेपी के पास गया, मनी ट्रेल मिल गया। अच्छा, ये कौन से स्कूल में पढ़ाई की है तुमने और ये झूठ बोलने की ट्रेनिंग तुमने कहां से ली? थोड़ा सा कच्चा रह गए। ये बता दो कि कौन सी दुनिया में घूस जो है वो व्हाइट मनी में दिया जाता है? मुझे कोई समझा दे कि व्हाइट मनी में घूस कौन लेता है?
हम्म।
तुमने लिया था और कोई सवाल कर नहीं रहा है। इसका पीए, इसका पीए वो शराब माफिया की कंपनी में बीस परसेंट का स्टेक होल्डर है या नहीं है?
जी।
तुम्हारा चेहरा देख करके उसने अपनी कंपनी में तुम्हारे पीए को बीस परसेंट का स्टेक होल्डर बनवा दिया। तो मीडिया वाले सब सवाल जवाब करेंगे नहीं, ये पूछेंगे नहीं, इसको क्या देंगे? इसको फ्री रन देंगे। और सबूत के तौर पे क्या दिखा रहा है? सबूत के तौर पे दिखा रहा है कि ये देखिए तस्वीर मगुंटा की प्रधानमंत्री मोदी के साथ है ना। मगुंटा एक एमपी है, जैसे तुम एमपी हो वैसे मगुंटा भी एक एमपी है। किस एमपी का प्रधानमंत्री मोदी के साथ तस्वीर नहीं है? कौन सा ऐसा एमपी है जो प्रधानमंत्री मोदी से अपनी कंस्टिट्यूंसी के बारे में बातचीत करने के लिए वक्त मांगता है और उसको वक्त नहीं मिलता है?
हम्म।
और वक्त मिलता है, मिलने के लिए जाते हैं तो प्रधानमंत्री कार्यालय में ये प्रोटोकॉल है, सबकी तस्वीरें खींची जाती है। आप भी जाओगे, मिलोगे तो प्रधानमंत्री के साथ तस्वीर आएगी।
हम्म।
वहां पे तीन चार फोटोग्राफर का काम ही यही है, ये प्रोटोकॉल का हिस्सा है। आपने वो तस्वीर दिखा दी। या आप देखिए कि पब्लिक को कैसे आप बेवकूफ बनाने के लिए आप तरह तरह की चीजें, अब तो ऐसा कर दे फिर भाई, वो कहते भाई अमेरिका से आए थे राष्ट्रपति की पत्नी है केजरीवाल के स्कूल को देखने के लिए, तो केजरीवाल के साथ उसकी भी तस्वीर है, तो शराब घोटाला में वो भी है फंसा हुआ है।
हम्म।
जितने लोगों से तुम मिलते हो सब शराब घोटाले में फंस गया। और सबसे बड़ी चीज, अगर तुम्हारे पास इतना ही ज्यादा सबूत आ गया कि बीजेपी के पास मनी ट्रेल है, फलाना है, चिलाना है, सारी चीजें आपके पास अगर है, तो आप कोर्ट में जाकर के केस क्यों नहीं करते?
हम्म, हम्म, सबूत लेके जाइए।
ये, ये सबूत अगर है तो आप दलील वहां क्यों नहीं देते?
मगुंटा जिसका व्यक्ति है, जिसके बारे में सारी तस्वीरें और सारा Sanjay Singh निकाल रहा है, वो के कविता कल बेल के लिए एप्लीकेशन देती है तो वहां क्या कह रही है? वहां कह रही है कि मैं महिला हूं, मेरे बच्चे हैं, बच्चे का स्कूल है, उसका एग्जाम है, इसलिए मुझे बेल दे दो। वहां ये सब ज्ञान नहीं चलता। ये मनीष सिसोदिया को ये ज्ञान नहीं दिए। जो जाता है कहता है कि भाई बेल किसने चाहिए, तो देखिए मेरी पत्नी बीमार है, पत्नी को इरिवर्सिबल डिजीज है और उसको देखने वाला कोई नहीं है और इसलिए हमको बेल चाहिए। वहां ये ज्ञान नहीं देते। तो कहने का मतलब ये है कि ये आदमी, जैसे मैंने कहा कि मोहल्ले में होता है एक शराबी कबाबी उस तरह का व्यक्ति जो गाली गलौज करता रहता है, लोगों को प्रवोक करता है, ये वैसे ही सड़क छाप किस्म का व्यक्ति है। ये प्रवोक कर रहा है, क्या कर रहा है ये? ये अपने, ये इसने आज BJP के साथ साथ हाईकोर्ट को भी प्रवोक कर दिया।
हम्म, हम्म,
अब हाईकोर्ट के जज जिन्होंने इनको बेल दिया, ये उनका ओनस है कि जो शर्त आपने दी कि इस केस के ऊपर वो कोई पब्लिक स्टेटमेंट नहीं करेगा, वो आकर के कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करेगा इस सब्जेक्ट से जुड़ा हुआ, ये आकर के ये आदमी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है।
हम्म, बिल्कुल,
इसका मतलब नंबर वन कि इन लोगों को, इस आम आदमी पार्टी का ये जो पूरा जो झूठ की खेती करने वाला ये जो कबाल है, ये जो गैंग है, इसको देश की संविधान, कोर्ट्स और उसके आदेशों पे कोई भरोसा नहीं है। ये अपनी गंदी राजनीति करेंगे, इसके लिए कोर्ट की अवमानना है तो है।
हम्म,
अब जिन लोगों ने दिया इनको बेल, अब उनको तो एक्शन में आना पड़ेगा।
हम्म,
ईडी will go कि भाई देखिए आपने मना किया था कि भाई इस केस के बारे में बातचीत नहीं करने के लिए, ये तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है और उल्टी पुल्टी बातें कर रहा है।
जी हाँ,
वो ये बता रहा है कि गवाह जो है कब बोला, कब पलटा, क्या किया नहीं किया। और मैं आपको बता दूं, जिन लोगों ने गवाह बदली उन्होंने ये भी बोला, जैसे मारवा, उसने साफ-साफ कहा कि पहले हमने Sanjay Singh का नाम इसलिए नहीं लिया था क्योंकि हमको इसने धमकी दी थी मारने की। अभी कल के कविता के केस में ईडी ने कोर्ट के अंदर खुलासा किया कि आम आदमी पार्टी के लोग गवाहों को बाकायदा धमकियां दे रहे हैं।
हम्म, हम्म,
तो ये सारी चीजें हो रही है। तो मुझे लगता है कि ये लोग जो काम करना चाह रहे थे, ये प्रवोक कर रहे हैं BJP को, ये, ये प्रवोक कर रहे हैं कोर्ट को, ये प्रवोक कर रहे हैं सारे सिस्टम को, कि ताकि आप फिर से एक्शन लें।
हम्म,
इन लोगों को मैंने कहा ना भाई, वो सड़क के किनारे वो जो घर के मोहल्ले में जो जो आदमी शराब पी के गाली गलौज करता रहता है, उसको तो इज्जत होती नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
बाकी लोगों को अपनी इज्जत बचानी होती है और उसको लगता है कि वो हम ही शेर है। दिक्कत क्या है, वहाँ जो है वो सारे लोग जो मीडिया वाले जो है इस बेहूदगी को वो एम्पलीफाई करने में लगे हुए हैं।
हम्म। जी सर, Sanjay Singh का कहना है कि जेल का जवाब हम वोट से देंगे, कैसे देंगे वोट से जवाब?
भाई वोट से दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप सिस्टम कायदे कानून से आप चलेंगे ना।
हम्म,
अभी आतिशी मार्लेना को नोटिस गया है, कल वो अलग नौटंकी कर रही थी, झूठ बोल रही थी कि हमें जो है खरीदने की कोशिश की जा रही है, मेरे पारिवारिक किसी बहुत ही पर्सनल पर्सनल फ्रेंड के द्वारा जो है हमको अप्रोच किया गया है।
करीबी के।
अब उनको पाँच बजे तक का टाइम दिया गया है, कल तक वो जवाब दे भाई कौन है नहीं है, फ़ोन नंबर दो, उसका आइडेंटिफिकेशन दो, उसके ऊपर केस चलेगा, उसको जेल में डालना चाहिए।
हम्म, हम्म,
अगर कोई इस तरह का खरीद फरोख्त का ऑफर कर रहा है तो उसको जेल में डालना चाहिए। और जो दावा Sanjay Singh कर रहा है तो Sanjay Singh को सीधे कोर्ट जाना चाहिए।
हम्म,
ये सारी चीज़ें जो है जजेस के हवाले करना चाहिए कि देखिए ये हमने नहीं किया, ये बीजेपी का पूरा घोटाला है, बीजेपी ने इसे घोटाला इस इस घोटाले को अंजाम दिया। हम तो बीजेपी की दलाली कर रहे थे, जैसा जैसा उन्होंने कहा कि भाई कानून बना दो, ये इसका मुनाफा ऐसे बढ़ा दो, उसका ये बढ़ा दो, उसका ये कर दो, यही काम हम लोग कर रहे थे, हम लोग इनोसेंट हैं।
हम्म।
ये काम जाकर के उनको कोर्ट में करना चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए। तो Sanjay Singh ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है और पहले से ये कह रहे थे कि बहुत बड़ा खुलासा करने वाले हैं, खुलासा करने वाले हैं। हालांकि Sanjay Singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये कहा कि शराब घोटाला बीजेपी ने किया है, बल्कि आम आदमी पार्टी ने नहीं किया है और केजरीवाल को साजिश के तहत फंसाया गया है। लेकिन जिस तरीके से कोर्ट से इन्हें सशर्त जमानत दी गई है, उसके बाद जिस तरह से Sanjay Singh प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, शराब घोटाले पर बोल रहे हैं, उसके बाद अब इनकी मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही। इस खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV, कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं दिव्या, नमस्कार।